Nursing foundation में हमारा आज का टॉपिक है सिरिंज, यानी कि सिरिंज क्या होता है। आज हम इसमें डील करेंगे सिरिंज के परिभाषा के बारे में और सिरिंज के प्रकार के बारे में, यानी कि सिरिंज के जो भाग है, यानी कि जो सिरिंज है हमारा उसको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है। कोई भी चीज़ होता है उसका बॉडी होता है, एक एक है टेल पार्ट होता है, तो वैसे ही सिरिंज के कौन कौन से पार्ट्स हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए हम परिभाषा देखते हैं, सिरिंज का परिभाषा क्या होता है। सिरिंज एक ऐसे चिकित्सीय उपकरण है जिसके उप जिसके हेल्प से बॉडी में किसी भी तरल पदार्थ को इंजेक्ट किया जा सकता है या फिर बॉडी से किसी भी तरल पदार्थ को बाहर निकाला जा सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम बॉडी में कोई भी फ्लूइड इन्फ्यूज़न यानी कि कोई भी तरल पदार्थ हमें बॉडी के अंदर इंजेक्ट करना है तो उस समय हम सिरिंज के उपयोग से बॉडी में कोई भी तरल पदार्थ को इंजेक्ट कर सकते हैं। या फिर अगर बॉडी से कोई भी तरल पदार्थ को बाहर निकालना है, जैसे कि ब्लड निकालना है अगर, तो उस टाइम पे हम एक उप, उपकरण का उपयोग करेंगे और उस उपकरण को हम सिरिंज बोलेंगे, जिसके थ्रू, जिसके हेल्प से, जिसकी मदद से हम बॉडी फ्लूइड को बाहर निकालेंगे बॉडी से, यानी कि जो बॉडी के अंदर का तरल पदार्थ है, जो बॉडी का तरल पदार्थ है उसे हम बॉडी से बाहर निकालेंगे। अब हम बात करते हैं सिरिंज के भाग के बारे में कि सिरिंज के कौन कौन से भाग होते हैं। हमारे पास एक सिरिंज है। सिरिंज का मेनली तीन भाग होता है। पहला भाग होता है बैरल। बैरल वो भाग होता है जो एक खाली कंटेनर होता है जिसमें हम कोई भी तरल पदार्थ को भरते हैं। दूसरा भाग होता है प्लंजर, जिसके मदद से या तो हम कोई भी बॉडी फ्लूइड को खींचते हैं, यानी कि कोई भी तरल पदार्थ को भरते समय खींचते हैं, या फिर जब हम इंजेक्ट करते हैं कोई भी तरल पदार्थ बॉडी में तो फिर इसको इंजेक्ट करते हैं, यानी कि दबाते हैं। और तीसरा पार्ट होता है हमारा हब या फिर टिप। ये हब और टिप का उपयोग होता है नीडल सेट करने में, क्योंकि कोई भी सिरिंज कोई भी कंटेनर से डायरेक्ट हम बॉडी में इंजेक्ट नहीं कर सकते, उसमें हमें नीडल का उपयोग करना होता है। जो भी मेडिकल सिरिंज होते हैं तो उस सिरिंज में एक नीडल की भी उपयोग की जाती है। नीडल का भी अलग अलग पार्ट्स होता है, जैसे कि जो पार्ट नीडल का हब के कांटेक्ट में आता है उस पार्ट को हम नीडल हब बोलते हैं। बाकी का जो स्टेनलेस स्टील की बॉडी होती है नीडल की, इस बॉडी को हम बोलते हैं शाफ्ट। लास्ट में हम देख सकते हैं कि एक तिरछे आकार से इस नीडल को कट किया हुआ रहता है, जहाँ पे एक नुकीला इरेज बनता है।
इस नुकीले एज को हम बोलते हैं ल्यूमेन। नॉर्मली इसे हम बेवल बोलते हैं और जो ये होता है हमारा साफ्ट कहलाता है, जो निडल होता है वो साफ्ट कहलाता है। मैं एक बार और रिव्यू करवा देती हूँ। जो खाली कंटेनर होता है, बॉडी पार्ट होती है, उसे हम बैरल बोलते हैं, जिसे हम पकड़ के खींचते हैं या फिर कोई भी मेडिसिन या कोई भी तरल पदार्थ इंजेक्ट करते टाइम पे दबाते हैं, इसे हम प्लंजर कहते हैं। जो हमारा ओपन एरिया होता है जिसमें हम निडल सेट करते हैं, इस एरिए को हम हब बोलते हैं। जब हम निडल इसमें सेट करते हैं तो निडल के भी पार्ट्स होते हैं। निडल का जो पार्ट हब के कांटेक्ट में आता है उस पार्ट को हम निडल हब बोलते हैं। जो स्टीलनेस स्टील की बॉडी होती है निडल की, उसे हम साफ्ट कहते हैं। और जो लास्ट एरिया होता है, जो नुकीला वाला कॉर्नर होता है जहाँ पे एक छिद्र होती है, उस एरिए को हम ल्यूमेन कहते हैं। हमने आज टॉपिक में डील किया सिरिंज के परिभाषा के बारे में। सिरिंज का परिभाषा होता है चिकित्सीय उपकरण जिसके माध्यम से हम शरीर के अंदर किसी भी प्रकार का तरल पदार्थ इंजेक्ट कर सकते हैं या फिर कोई भी तरल पदार्थ जिसे हम शरीर से बाहर निकाल सकते हैं, उसे हम सिरिंज कहते हैं। जिस उपकरण का हम उपयोग करते हैं उस उपकरण को हम सिरिंज कहते हैं। हमने इसके भाग के बारे में बात किया कि सिरिंज के कौन कौन से भाग होते हैं। मेनली तीन भाग होते हैं इसके, बैरल, प्लंजर और हब। निडल के दो भाग होते हैं निडल के दो भाग होते हैं, एक साफ्ट होता है और दूसरा निडल हब होता है। साफ्ट में ही एक कॉर्नर होता है, जिस कॉर्नर जो कॉर्नर नुकीला होता है उस कॉर्नर को हम ल्यूमेन कहते हैं। I hope आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.